क्लास 10th mathematics chapter 3 पिर लीनियर एक्विशन इन टू वैरिवल ठीक है उसे आज हम डेटेल में सॉल करेंगे जो इस वीडियो में मेधड कवर करें वह है है substitution method इस method से हम इन question को solve करेंगे जितने भी problem में हमें इन इन ही methods से ही करना है बाके exam में अगर आता है solve तो तीन method जो आपको पता होंगे उन में सब कोई भी कर सकते हों लेकिन अगर बोल देगा method के इससे करना है तो आपको उसी method से करना है अगर आप कोई दूसरा में यूज़ करते हो तो उसके नंबर आपको नहीं मिलेंगे ठीप देबल जो भी दे रखाएं उसकी पावर में वने तब इसको क्या बोला जा रहा है लीनिर एक्विशन हमें इन लीनिर एक्विशन को सौल करना है ठीक कोई दिक्कत नहीं है यह हमारा पहला प्लशन है तो मैंने लिख लिए X प्लस Y बरावर 14 एंड X मैंस Y इकल दू 4 कि देबहバं में क्या करना होतें कौनसा अमें ट्रव प्लशन प्लाई करनें सब्स्ट्यूशन में तरव लए करने यह method क्या दें है कि आपको किसी एक variable की value निकालनी होती है चाहिए आप equation 1 से निकाला है या फिर equation 2 से अगर आप equation 1 से निकालते हैं तो value आपको 2 में रखनी पड़ेगी अगर आप 2 से निकालते हैं आपको value 1 में रखनी पड़ेगी प्लस की वाई, ठीक है, माइनस कदर के प्लस की वाई हो गया, X की वैल्यू क्या हो गई, Y प्लस फोर, ठीक, ये किस दिन गाल आपने सेकंड से, तो किस में रखना पड़ेगा, फर्स्ट में, तो आप के लिख हो गए, पुट द वैल्यू, ओफ एक्स इन फर्स्ट, विगेट, प्रोपर लेंगविच, पहले पर फर्स्ट एक्विशन लेख लो, फिर X की वैल्यू रख दो यहां पर, ठीक, Y प्लस Y, कितने Y, दो Y, प्लस की 4, प्लस की 4, उस तरफ जाके क्या हो जागा, माइनस की 4, अब, 14 में से 4 माइनस करेंगे, तो 10 आ जाएगा, 2 मल्टिप्लाइ में इदर आके क्या हो जागा, डिफाइड में, 2 फाइब से 10, तो Y की वैल्यू क्या आ गई, 5 आ गई, हमें X की वैल्यू निकालनी है, फ्राम थर्ड, तो Y की वैल्यू हम यहां रख देंगे, तो X की वैल्यू मिल जाएगे हमें, थर्ड एक्विशन जोगे वह एक पर लिख लेते हैं, तो Y की वैल्यू पूट अप कर दी 5, तो X की वैल्यू कितना होगे है 9, तो फाइनल आंसर एक जगा लिख दो, X की वैल्यू 9 है, और Y की वैल्यू 5 है, इस तरीके साबको पूरा लिखना है, ठीक, रूल क्या कहता है, किसी भी एक एक वैल्यू जोट एक वैल्यू निकालनी है, सेकेंड से निकालोगे तो आपको फर्स्ट में रखना है, first से निकालोगे तब हो second में रखना है ठीक है रखने के बाद solve करोगे आपको एक answer मिल जाएगा एक variable की value मिल जाएगी और उसकी value फिर इसमें रख दोगे तो दूसरी भी मिल जाएगी ठीक है यह question हो गया आराम से बहुत है simple problem तो पहला चलिए second question में आते है important है ठीक है तो ऐसे लिखेंगे second part पर आगे S minus T बरावर यह पहला equation है और दूसरा में दे रखें S plus 3 T upon 2 equal to 6 तो देखो यह upon में पहले तो इसको भाई simplify कर लो fraction में तो LCM क्या जाए 3, 2, 6 इसके साथ 2H इसके मल्टिप्लाइब इसके साथ 3T 6 इसके अब और में कुछ नहीं तो 1 ले लो 2H plus 3T की मल्टिप्लाइब 1 से करोगे किसी भी number को अगर 1 से मल्टिप्लाइब करते हैं तो वही रहता है 6, 6, 36 यह है हमारे पास equation number second और यह first है अब हमें एक equation से क्या करना होदा substitute करके value निकालनी होती है तो देखो अगर यहां से करते हैं तो थोड़ा पेचीदा होड़ा है लेकिन यहां से थोड़ा आसान दिख रहे हैं है नो तो आप ऐसे लिखोगे from first H minus T equal 3 minus T दरखे किया हो जागा प्लस की T से ठीक अपनी first से निकाला है तो आपको कहा रखना पड़ेगा second में put the value देखो substitute कर रहे हैं H की value यहां पर रख रहे हैं put the value of H in second way ठीक तो एक बर second equation लेख लो H की value यहां पर रख दो 2 तो बाहर है ना multiply में H की जगा पर 3 प्लस T रख दिया 2 संदर multiply करेंगे 2 3 is a 6 2 T और यहां से 3 T 2 T और 3 T कितना हो जाएगा 5 T और यह प्लस के 6 इदर आख दो जाएगा 5-6 36 में दे 6 30 30 तो देखो यहां से 30 इदर है यह 5 multiply में थादर आखे क्या होगा डिवाइड में 5-6 तो T की value कितना है 6 और यहां रख दो यहां रख दो एसकी वेली मिल जाएगी और एक चीज में बताना जाओंगा जितने unknown variable आपके होते हैं आपके पास उतने ही लेटी रेक्विशन होनी चाहिए उनको solve करने के लिए यहां पर हमारे पास unknown variable दो हैं तो हमारे पास कितने लेटी रेक्विशन थी दो ठीके future में आप बड़ी क्लास हो में या future में कभी पड़ोगे न जितने unknown variable होती है अगर तीन unknown variable होता तो तीन होगी क्योंकि हम पढ़ रहे हैं प्यर तो दो ही होंगी तो यह थोड़ा advanced tips थी जो मैंने आपको बता दी future में help करेगा थार्ड पर आजाओ पहला एक कुशन में क्या दे रखा है 3x minus y equal to 3 and second में क्या दे रखा है 9x minus 3y equal to 9 देखें यहां से 3 common है 3 3 is a 9 3 1 the 3 यहां से only y बचेगा 3 तर इदर multiply में धाकर divide में हो जाएगा 3 3 is a 9 तो यहां से किया गया 3x minus y equal to 3 देख रहे हैं यह जो equation है first और यह equation second है वो डिक्टो सेम है यह different equation ना होकर यह एक ही equation है ठीक है आपके पास जितने unknown variable होते हैं आपके पास उतने ही equation होनी चाहिए मैंने आपको बोला यहां पर दो unknown variable है तो डिफरेंट लिए equation होना चाहिए था बड़ यहां पर different नहीं है यहां पर दोनों ही equation same चीज को represent कर रहे हैं बस इसको जब मैंने simplify किया तो यह आ गया है ठीक है तो यहां पर एक ही लिए equation दे रखें जबके हमें और एक चाहिए था तो पटेको सकते हैं since from first and second it is clear that clear that both the equation both the equation is same so we can't solve इस नॉट सॉल्वेल यह हो जाएगा अंसा इसका इसको उन्सॉल्वी नहीं कर सकती इसॉल्वेल हाई नहीं क्योंकि दो लिमेर इक्विशन चाहिए है यह हमारे पास एक है तो इसके नॉट सॉल्वेल है ठीक प्रॉपर सटेक लेंग्वेज लिख दिया मैंने आपको समझाते हुए तो थर्ड हो गया फॉर्थ पर आजाओ पॉइंट वाला है ना तो फॉर्थ पर आते हैं तो अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज लाइक कर दो कमेंट करके जरूर बता है आपको वीडियो कैसी लगी ठीक है एंड बाकि सभी चैप्टर करा रखे मैंने लास्ट पर आपको दो के विडियो की में अधिव करा रखे हैं थीक है उसके बाद आड़ी शर्मा और शर्मा अच्वार के इंप्रॉटन कोशिंट करा रखे हैं रिपीट्ट विद्ट कुशिंट वाहते हैं वो करा रखे हैं एंस एटी पूरी ख़ता है सब की लिंक्स मिल जाएक डिस्क्रिप्शन में और बैतरी प्रेप्रेशन के लिए अपने मेंबर्शिप प्लान जरूर जोइन करें तो कि बहुत ही चीव है अब अब कर दो ठीक यह दो एक्विशन में कि बनें अब वो पॉइंट में थोड़ा पीचीदा हो सकते लेकिन अगर आप कोश्चन पर नजर डालें वन पॉइंट के बाद डेसिमाल है, वन पॉइंट के बाद डेसिमाल है, वन पॉइंट के बाद डेसिमाल है, वन प्लेस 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 के बाद डेसिमा 20 हो जाएगा 2 10 जा 20 और 20 हो जाएगा और पॉइंट कितनी प्लेस के पाद लगाना है 1 तो यह कितना हो जाएगा 2x तो यह हो जाएगा 2x यह हो जाएगा 3y और यह हो जाएगा 13 एक्वेशन नमेर प्रापर यहां से डेसिमल का नामोनिशन अट गया सेब चीज़ इधर भी कर दो टेंस से दोनों तरफ मल्टिप्लाई तो यह थोला सिंप्लिफाई हो जाएगा एक्स दोनों तरफ गया ठीक है एक तरफ नहीं करना है जो चीज़ करो अब दोनों तरफ करो तो चीज़ बैलन्स रहती है तो यह जाएगा 4x 5y 23 अब एक्विशन ए और बी को सॉल करना है ठीक है तो यहां रखेंगे फ्राउम ए ए से सब्सेट्टिट्ट कर रहे हैं वैल्यू 2x प्लस 3y इप्वल टो 13 एक्स के बेड़ो निकाल लेते हैं प्लस के 3y इदर क्या हो जाएगा मैनस के 3y ठीक है एक्स यह तो इदर मिल्टिप्ला है में इदर क्या होगा डिवेड में इसे एक्विशन नमर के हमान लेते हैं थार्ड अब आपने एक्विशन एसे ट्रास्वा कर फो एसे एक्स की विलू निका लिए तो आपको कहा रखना पड़ेगा बी में है ना तुम के लिएंगे पुर्ड वैल्यू अफ एक्स इन एक्विशन बी विए टेकर बी एक्विशन के बाले कलो फोर एक्स की वैल्यू के हमार पास यह है थर्टेन माइनस के थ्री वाई अपॉन टू ठीक अब देखो यह अपॉन में है यह मल्टिप्ले में तो डिवाइड होगा टू टू जाओ अब टू संदर मल्टिप्लाइगा रोगे टू थार्टिन यह गुतना जाएगा 26 23 बाइगा प्लस के वाई तो मैनस के वाई बचाएगा मैनस के टू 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 ट्री और मैनस के वाई उनर जाके कहा गा प्लस के वाई चब्विस में से 23 माइनस करेंगे तब 3 आ जाएगा तो य की वैलु कितनी आ गई 3 य की वैलु कहां रख दो यहां एकुशन नम्र थर्ड में प्रम थर्ड य की वैलु कितनी यह तीन यहां रखना है 13 माइनस के 3 की वाई के प्लेस पे 3 अपन में 2 थर्टीन तीन यह नौ अपन दो तेरा में से 9 माइनस करेंगे तो कितना जाएगा 4 वाई 2 तू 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 जा फूर तो एक्स की वैलु कितनी अगी 2 आंसर ठीक है अराम से हो गया कोई दिखकत नहीं है चलिए आगे बढ़ते है नेक्स्ट कुशिन पाँच वा इसको सॉल करेंगे गिवन एक्विशन हमें जो जो देरा खेलिक लें देने हैं एक्विशन वन है एंड दूसरे एक्विशन क्या है अब किसी से भी वैली निकाल सकते हैं वन से भी और टू से भी ठीक है किसी से भी फ्राम से किन तो देखो एक्विशन रूट थी एक्स मैनस के रूट वह एक्विशन रूट प्लस के एट रूट वह यह यह दर मुल्टिप्लाइ में देतरा के क्या होगा था प्ल्ट में तो यह मेर पस एक्स की वैल वागई निकाला था पो कहार न प्लेगा फॉस्ट मैं जैलिक होगे पूट द था ठीक पुर्द वैली ओफ एक्स ने कुशिन फर्स्ट वी गेट पहला कुशन इक बार लिख लो अब हमें क्या रखना एक्स के जगा पहले रखना है तो देखो रूट 8 रूट 2 रूट के अंदर मल्टिप्लाई होता है 8 to the 16 और यहां नीचे अंदर कितना रूट 3 वाई तो देखोगी यहां से कॉमन क्या है फोर और सॉरी वाई कॉमन है फोर बोल्ट हूं वाई कॉमन है 16 का रूट क्या होता है 4 4 वो देट है और यहां से रूट 3 है अब आपको एक चीज मैंने बताना है किदो नमबर नमबर उनका प्रोडुक्ट जीरो है अगर एक नॉन जीरो है जियाना कि सबसुत कर को टूuchar ठी यहां पर hemen 3 है यहां पर क्या रखोगी कि आप किस से मल्टिप्लाइ करो कि 0 हो जाए अगर एक नंबर 90 तो दूसरे को क्या होना पड़ेगा जीरो होना ही पड़ेगा तब उसके प्रोड़क्ट क्या है जीरो है यह नॉन जीरो है 90 है 10 4 प्लस रोड स्थी इसकी वैली 0 तो नहीं है न अगर यह 0 नहीं है दो नमर्ब का प्रोड़क्ट के इनके बीच पंडलेशन होता है मिल्टिप्लाइगा प्रोड़क्ट जीरो है अगर यह 1 00 ऑघ्ख जेओं हो जीरो तो y की value 0 है y की value उठाकर यहां रख दोगे तो x की value भी 0 आजाएगी from third into में था y y की value में क्या मिली है 0 something into 0 is क्या 0 ठीकि किसी भी इस number को अगर हम 0 से multiply करते हैं तो वो 0 हो जाते है so x की value भी 0 है और y की value भी 0 है यह हमारा answer आगी हो ठीक कोई एक कदनी है चलिए आगे बढ़ते है ठड़े खुशन में क्या हमारे पास 3x minus 2 5y minus 3 minus 2 and next x upon 3 plus y upon 2 13 upon 6 second ठीकिए इसको चौल करना है मैं तो देखें क्या करेंगे हम पहले equation first और second को क्या कर लेंगे simplify कर लेंगे है ना पहले simplify कर लेंगे from first क्या कि ये फ्रेक्शन में ऐल से हम क्या जाएगा 2 3 6 इसके मुल्टिप्लाइज के साथ जब ऐसाब मुल्टिप्लाइज करते हो तो कैसे जलको ना तो इसके मुल्टिप्लाइज के साथ 3 3 9 एक्स 2 5 10 y मैंनस के 2 अपन पो कुछ नहीं तो 1 इसकी मुल्टिप्लाइज से करोगा तो वही आजाएगा 6 212 ठीक है यह मिल गया हमें एक्विशन पहला सिंप्लिफाइज करके अब इसको भी सिंप्लिफाइज करना है ठीक तो यह सिंप्लिफाइज क्या जाएगा देखों 3 2 6 2 x 2 x 3 2 y 3 y इसके अपन में भी एक्स से इसके अपन में भी एक्स से कैंसल एक्स एक्स तो ओपर क्या गया 2 x प्लस 3 y क्योंकि अपन में सेम से मोने पर कैंसल आउट हो जाते हैं ठीक है डिवाइज हो जाता है 6 x 6 x 6 तो साइकंड एक्विशन में यह सिंप्लिफाइज करके मिली यह पहला तम यह दूसरा है अब क्या करेंगे यहीं से कर लेते हैं प्रॉम भी यहां से हम किस की वेलू एक्स की वेलू या वाई की वेलू निकालते हैं चलो वाई की वेलू निकालते इस कोशन में हुए है । थिए हर एक कुछिन में एक्सान इकाल इसमें य निकाल के दिखाते हैं अ भी प्लस कर टुर्ट बाएक्स यह थ्र आपको डिवेड में तो य की वेलू निकाली कि वेलू आम आक रहना है एक्विशन नुम्बर एमें कि अपने बीस निकाला है तापको का रखना पड़ेगा एमें तो के रहोगे पुट तो वेल्यू ओफ वाई इन एक्विशन ए ठीक है आपको का रखना एमें रखना है तो एक्विशन ये देखो नाइन 10 x 10 y y की वैलियू हमें क्या है यह रख दो यहां पर तो के वेक्विशन यह तरफ माइनस के 12 अब जब सुलूशन हैं आपको केरफुल ही करना है यह देखो यहां से क्या है देखो इस के अपको नेकुछ नहीं तो होरन है 3 1 जा 3 LCM इधर है माइनस के 12 नौत यह 27 एक्स वन के मल्टिप्लाई करोगे किसी भी नंबर मों वही रहता है ठीक है अंदर मल्टिप्लाई करोगे 13 धाई 130 माइनस माइनस प्लस 10 तो नहीं 20x ठीक है अब देखो यहां से 27x 20x तो क्या जागा 47x माइनस के 130 अपॉन 2 इसके अब हो में कुछ नहीं तो 1 ले लो किसी अब क्या करना क्रोस मिल्टिप्लाई इससे होगी किसी भी नंबर को 1 से करेंगे तो वही रहता है देखो मेरे से थोड़ी सी मिस्टेक हो गए थी यहां पर 3 था ना तो मैंने 2 लिख दिया था गल्ती से तो इसी वज़े से उक आंसर नहीं आ रहा था तो मैंने जब बात में चेक किया तो मेरे को गल्ती मिल गई तो हो जाते हैं हम सौरी गारे तो बारत यहां 36 ठीक है तो यहांपे 36 होगा यहांपे 36 ठीक है तो एक सूथ यहां से आजाएगा प्लस के 94 तो दो बार में डिवाइड हो जागा एकस कि बहुत इस थो थोड़ी सी मिस्टेक हुई थी उसके लिम सोरी गाईस हो जाता है कभी-कभी अब एक्स की वेलुका रख देंगे एक्विशिन नमबर थर्ड में फ्रम थर्ड थर्ड हमारे पास किया तो वाई एक्वेल टू 13 माइनस 2x अपॉन 3 यहां पर रखना है न तो 13 माइनस एक्स की वेलू कितनी है तो 13 माइनस 4 by 3 तो यहां से किया जगा 9 upon 3 तीन बार गया तो वाई की वेलू कितनी है कि 3 आदे से ठीक है तो यह कुशिन नमारा आराम से बन गया चलिए नेक्स कुशिन पर आद दे है कुशिन नमबर 2 बड़ा इंपोर्टन्ट है कहरें इन दुनों को सॉल्व करने हैंस फाइंड वैल्यू एम फॉर विच वाई एक्स प्रेस थ्री और फिर में यहां पर जो अन्नों वेरियबल बरहुत्यक्त है क्षा टीभ्न आम परनेंखे मेरेरे को पहले और एक्सक्ज की पेल्यू चाहिए यह बिना उसके मैं यह सॉल्व कि नहीं कर सकता है उसके लिए यह सुन्व मेरे को इसको और इसको क्या करना पड़ासर करना पड़ा ठीक तो हमें गिवन क्या दे रखा है देखो 2x प्लस के 3y इक्वल टो 11 पहला एक कुशन है दूसरा मेरे पास है 2x माइनस के 4y इक्वल टो माइनस के 24 ठीक है हमारे पाल एक तीर मेतड होते हैं एक तो होता है Elimination Method एक होता है Substitution Method और एक होता है Cross Multiplication Method मेरा जो Personal Favorite वो है Elimination Method आपका Personal Favorite क्या है करें मेरे को जरूर बताना हम क्या करेंगे Equation No.2 से Values निकालेंगे Substitute करेंगे फिर 1 में तो 2x माइनस के 4y माइनस के 4y इदर रखे क्यों जगा प्लस के 4y और यहाँ पर 24 तो ही है तो हमें जो Equation दे रखे वो लिख लेते हैं ठीक है पहला Equation क्या दे रखे हैं 2x प्लस 3y इकोल टो 11 एंड सेकंड हमें क्या दे रखे हैं 2x माइनस क्या 4y माइनस के 24 यह हमें सेकंड दे रखे हैं ठीक अब हम क्या करेंगे Equation No.2 से From Second X की वेलू निकाल लेते हैं माइनस के 4y इस तरह बाखे क्या होगा प्लस के 4y ठीक और X इदर दे को 2 मल्टिप्ले में रखे क्या होगा Divide में होगा अब करफे का रोत्व उपर सेते को 2 ,2 कंबान है 2 वान्धा 2 2 वन्दा 2 2 वान्धा 4 Cancel So X की वेलू क्या आगी 2y माइनस के 12 कोई दुक्त नहीं है एक्स की में मिल गई है हमने निकाला है सेकंड से तो इसे रखना पड़ेगा कहां पर फिर्स्ट में तो वही हम लिख देंगे पुट दा वैल्यू ओफ एक्स इन फास्ट वही कैट तो फास्ट एक्क मिशन के बल लेख लो तो यहां रखना है मैं एक्स की वैल्यू ठीक है अंदर मुट्टिप्लाई कर लोगे टूटू जा फोर वही टूटिफोर फोर वही और थ्री वही क्या हो जाएगा सेवेन क्यों वही मैंनस के टूटिफॉर दर के प्लस के टूटिफूर थर्टिफाइफ सेवन इदर डिवैड में मल्टिप्लाई में था है दर के डिवैड में हो गया पांच बार तो य की वैलो कितनी हो गई 5 ठीक है तो य की वैली 5 आप मैं क्या करना य की वैलो एक्षिन नंबर थर्ड में रख देना है तो य की वैलो कितनी है 5 है यहां पर रख दिया 5 दो पंजे 10 ठीक तो एक्स की वैलो कि 10 माइनस माइनस की 2 आ गया तो एक्स और य की वैलो तो हमें मिल चुकी है अब हमें एम की वैलो फाइंड करनी है हमें यह रिलेशन दे रखाए सेंसे यह एक्ष गए mix plus 3 so IQ MX कि वैलो किंगे 5 माइनस की टू फ्लस ट्रि प्लस के दर इदर आख एक्ड मैनस के दरी माइनस के 2M यहांसे 2 बचागा माइनस के 2M माइनस के 2 गदर मल्टिप्लाइ में इदर आखे डिवेड मोझागा 2 अन्जा 2 So M की वैलू कितनी अभी माइनस की वन ठीके यह कुशन हम भाई हमारा आराम से बन क्या अब एक्ट कुशन पर आते है कुशन नमर थार्ड वेरी इंपोर्टेंट है कोई सा भी एक्जाम में आ सकता है 1 या फिर 2 माक्स में करें फॉर्म दे पिर अफ लिनेर एक्विशन पर दे फॉलूविंग प्रोब्लम एंड फाइन देर सोलुशन भाई सब्स्टिट्यूशन मेथड इन कोई सा यह एक नमबर बड़ा वाला वह चोटे वालए नमबर से तीन गुना है तो उन थोनों को फैंड करो ठीक है बड़ा शांदार कोशन है यह प्रोब्लम है तुम क्या करेंगे लट कर लेंगे लेट फॉर्स्ट फॉर्स्ट नमबर पी एक्स और सेक्ट नमबर भी वाई ठीक है यह बड़ा है यह थोटा है माल लिया अकॉर्डिन according to first condition first condition में क्या बोला है difference difference कितना है 26 है यानि कि बड़े में से छोटा वाला मैनस करोगे तो तो कितना है गए 26 है गोग यह एक पेशन पहला पहले कंडिशन से में यह मिलेगा ठीक है बड़े में से छोटा माइनस करें कि डिफरेंस का बतला बता है माइनस 26 अगर्डिंग तो सेकंड कंडिशन है ठीक है सेकंड कंडिशन में किया है कि जो बड़ा नंबर है और यह चोटा नंबर बड़ा नंबर चोटे नंबर से तीन गुना है इसके पास तीन रुपए है तो इसके पास वन रुपए है तो जिस अगर मेरे को एक कुलिटी करना है एक uster की पास तीन रुपेय की पास बन रूप हैं अगर मेरे घरी टाईम से तो अगर अगर बें को एकवल करना है तो इतर तीन से मतीपलिए करो तभी एकवल होगा निके जितना जो बडा होता है है फोटे वाले में उतने ही मल्टीपल हमें कर नितने होते तो थी कुना है तो छोटे वाले में तीन से मिल्टिपल ही हो जाएगी एक्स की वैलू कितनी है थी वही एक्स की वैलू उठा कर फर्स्ट में रख दू यह सब्सुट्यूशन मेटड की उठा के रख रहे हम ठीक एक्स की वैलू मुढ़ा कर रखेंगे हैं आपर तो यहां से हो जाएगा 3Y मैनस की वैलू तो अल्रडी है 26 2 इदर मल्टिपलाई में इदरा के डिपैड में हो जाएगा 2 अंटर 2, 236 सुवाई की वैलू कितनी हा गई? 13 ठीक वाई की वैलू अगर यहां पर रख दो तो यह हमारा क्या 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 सेकेंड नंबर ठीक ए अंसर फर्स्ट नंबर वो क्या था? X एक्स एकॉल दो 3Y वाई की वैलू कितनी 13, 13, 49 सु फर्स्ट नंबर क्या होगा? 13 है क्लिरली यह हमारा अंसर आ गया हूँ चली अगे बढ़ते हैं सेकेंड कॉशन में कहनदार The literature of two supplementary angles supplementary angles क्या होते है? वो दो angles इनका सम 180 होते है supplementary बोलते है अब जो दो angle का सम 90 होता है तो उसे complementary बोलते है ठीक ना? पता होगा आपको supplementary में 180 होता है addition दोनों angle होगा और complementary में 90 होता है दोना एंगल होगा कैने दे लार्जर ऑफ टू सप्लिमेंटरी एंगल एक्सीट था स्मॉलर वाई 18 डिग्री एक्सीट का मतले है कि जो बड़ा वाला है न वो छोटे वाले से कितना बड़ा है 18 बड़ा है यानि कि बड़े में से छोटा वाला मैनस करोगे तो 18 आएगा फाइंड देम देखो यह जो सप्लिमेंटरी वर्ड है यह खुद में एक कंडिशन है यह खुद में एक कंडिशन है कैसे देखूं सेकंड पार लेट फर्स्ट एंगल एक्स फर्स्ट वाले को बड़ा भी बहान रहा है यह एंगल अमने क्या माल यह खुद में लिया यह क्या बोले सप्लिमेंटरी एंगल तो सप्लिमेंटरी एंगल उन दोनों एंगलों का एडिशन होता है एक्स प्लस वही वह क्या होगा 180 होगा जब दो एंगल का एडिशन 180 होता है तो उसे हम क्या बलते हैं तो सप्लिमेंटरी ठीक है तो यह एक्स प्लस वह इकल दो 180 आगे है फिर यह लिको क्या आप अकॉर्डिंग है अग्सेंट कंडिशन है अग्सेंट कंडिशन में क्या बोला है कि जो बड़ा वाला है वह एक्सीट्स करता चोटे वाले से 18 याने कि बड़े मेंसे छोटा वाला मैनेस करोगो तो कितना नची एट है ठीक है यह मतलब होता है इसका अब इन दोनों को सॉल करो है फॉम सेकंड मैनेस वाइदर के गई प्लस के वाइई सु यह एक्स की वेल्ट आगी अब एक्स की वेल उठाके आपको कार रकना पड़ेगा फिस्ट में क्यूंक आपने सेकंड से निकाल ला है तबकार रकना पड़ेगा फिस्ट में तो यहां लेको पुट दा वेल्यू ओफ एक्स इन फिर्स्ट वेगेट तो पहले में रखदोगे पहला वाला किया हमारे बस एक्स प्लस वाई एक्कोल टो 180 एक्स की वेल्यू रख दोगे यहां पर वाई प्लस वाई 2 वाई प्लस की 18 इंदर आखे क्या होगा माइनस की 18 दस में से आट किया तो ठीक है साथ में से एक गैच है 162 मुल्टिप्लाइब का टू इदरा के क्या हो जागा डिवाइट का टूएट्स एक्स्टीन टूवन जा सो य की वेल्यू कितने अगे एटीवन यह चोटा वाला जो एंगल है वो कितना एटीवन है अब वाई की वेल तर्ड क्यामर पस एक सेकोंड़ोगवेट प्लस एटीवन प्लस एटीवन अटट रिकना नॉह परेजा यह चोटा वैंगलग नेयन गयंगल इन जोटा व्लैंगल कितना होग एटीवन होगा यह आपको एंड प्रिपए ने ठीक है तो यह कुशिन भी हमारे एजली बन गया है चलिए आगे बढ़ते हैं थर्ड बाट क्या हुआ है दो कोस्ट आफ क्रिकेट टीम बाई कोच किसी क्रिकेट टीम का कोच साथ बैट और छे बॉल खरीता है तीन अजार आठ सो रुपे में लेटर उसकी बाद वो तीन बैट और पांच बल्ले खरीते हैं सत्रा सो पचास रुपे में फाइंड दा कोस्ट आफ इच बैट एंड इच बॉल सपोस्ट करो मैं आपको एक एक ग्जेंबल देता हूँ आपने एक बल्ला खरीदा हूँ एक बैट की किमत सपोस्कों दस रुपे हैं और आपने पांच बैट खरीदें तो आप दुकान दार को कितना रुपे दोगे एक बैट की किमत एक्स रुपे हैं तो पांच बैट की किमत कितनी होगी फाइव इंट टैन यानि कि पचास रुपे दोगे अब दुकान को ठीक है अगर आप मैं बोलता हूँ एक बैट की किमत एक्स रुपे है और आपने पांच बैट खरीदे तो आप क्या करोगे इसको इससे मल्टिप्लाइ कर दोगे तो क्या हो जाएगा 5x है ना और मैं करता हूँ अगर आपने एक बॉल दो रुपे के आती है और आपने y बॉल खरीदा है तो अब क्या करोगे इसको इससे मल्टिप्ले कर दोगे तो अपने पांच बैट खरीदा दो बल्ले खरीदें तो अपने दुका अंदर को कितनी रुपे दिये तो पांच बैट का पांच एक्स दो गेंद का दो वाई कितने इंद ये टूटल का मतलब क्या होता है प्लस तो 5X प्लस 2Y मैंने किसको दिया है तुका अंदर को है ना तो वही चीज़ यहां help करेगे हमें तो हम लेट कर लेंगे लेट प्राइस ओफ वन बैट इक्वल टू एक्स रूपीज एंड प्राइस ओफ वन बॉल इक्वल टू वाई रूपी ठीक है अक्वर्डिग फर्स्ट कंडिशन पहले कंडिशन में क्या बोल रहे है सेवन बैट्स प्लस सिक्स बाल्स की जो प्राइस से वो इतनी है तिन नहीं राट सु रूपी सेवन बैट्स एक बैट की किमाद एक्स रूपी तो सेवन बैट की किमाद कितनी होगी सेवन एक बाल की किमाद वाई रूपी तो सिक्स बाल की किमाद क्या होगी शिक्स वाई यह है एक्विशन वाई ठीक अकॉर्डिंट रूपाँच बैट और पाँच बाल्स की किमाद कितनी है से तरह सो पर चास ठीक बैटस यह बैटस थी बैटस त्रीडेच फाइब बॉल कितनी इतनी रूपी है थ्री बैटस एक बैट की किमाद एक ड़ूपी तो फ्रीड की किमाद रैक्स ठीक यह लूबडर का आक है इसको फोलयक है elimination तो लिखेंगे फ्राउं किसी भी एक्विशन से नहीं कहा सकते हैं सेकंड से ले रहतने हैं प्लस का फाइब रखे क्या होगा मैनस के फाइब भाई multiply का 3 रखे क्या हो जागा डिवाइट का अब एक्सके वेली अपको उठा के का रखना बढ़ेगा फर्स्तमे क्योंकि आपने से कंड से निकाला आई तो आपको फर्स्तमे रखना मैं बढ़ेगा पुट दे वेल्योफ एक्स इंद एक्विशन फर्स्त फिकेट तो पहला एक्विशन के है सेवन एक्स प्लस एक्स वाई ये चीज़ अब एक्सके प्लस फिवेल्व रखना ही है ठीके देख इसके अपन में ये तो डिवाइड हो नहीं सकता है तो इसके अपन नहीं लेड़ो त्री बंज़ थ्री ठीके सो इसकी मिल्टिप्लेस के साथ वन की मिल्टिप्लेस से करोगे तो बही रहेगा ठीके सेवन संदर मिल्टिप्लेस करोगे सेवन जेरो जेरो शाथ बंज़ बैटिस केरी थ्री शासत्य उन्चास फोर्टी नाइन और थ्री फिप्टी टू केरी फाइफ सेवन दो सेवन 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 और फाइफ ट्वेल्टि थर्टी फाइफ थैसे क्या गया 35 वाइ में से इठाः वाइ मैंस करोगे तो मैंस के 17 वैय अब क्या करेंगे क्रॉस मैंटिप्लाई इसकी मिल् lienकर यसके सथ इसकी मिल्ल प्रेस के सथ 3 00 00 तिन यह टेच आपश बीस के एटू तीन तीन नौ नौ दो ग्या रहा ठीक है सो 1 2 2 5 3 प्लस कद रखे क्या हो जागा मैनस का 1 1 4 00 और यह मैनस कद रखे क्या हो जागा प्लस का जीरो 5 12 मैं से चार गया 8 850 बचां सतरा इदर है मिट्टिपले में रखे क्या जब डिवेड में अधर आप पिच्छास इपांच वर पचास तो वाई की वैलू कितनी अगी 50 तो वाहि की वेलुए उम्हें पहली आ पास कितनी अगी 50 तो वाई हमने के लिठ के दव बाल को थो एक बाल की मत कितनी है बचास अब की मत कितनी अब आ से तो तो आखीं चारेगी है है लास्ट में बज्क देना फ्राइस आप वन बाल इस के निव Mattus 리 रुपी अ तो यहां वाई की प्लस पर मैंने 50 रख दिया अब पॉन 3 पाप पच्छीश दोसो पचा तो मैनस करो 1750 में दोसो पचा घटेगा तो कितना जाएगा पंद्रा सो तो कितना अगया 500 एक बैट की किमत कितनी है 500 रुपी है और एक बॉल की कितनी है 50 रुपी है यह मारा फऑएल नंसर अजाएं जाएगा तो यह कृशन भी मरे यजिली बन गया अब यह जो तीन प्रॉब्रम काफी इंपोर्टेंट है merit बात इंपॉर्टेंट है और एक्जाम में बार बार पुचा गया है यह जो तीन प्रॉब्लम है ठीक करते हैं इनको वन बाई वन कोशिन फूर्थ क्या बोल रहा है टाशी चार्जेस इन सेटी कंसिस्ट अफिक्स चार्ज तोगेधर विद चार्ज फॉर दिस्टेंस कवर फॉर दिस्टेंस अफ 10 किलेमेटर देट चार्ज पेट इस जाओ आप जैसे ही यहां से ऑट यहां जैसे आप बैठ गए तो आपको कुछ ना कुछ रुप्र पे करने वचाहें आप चलो आगे जाव या ना जाओ, वहीं पर भी उतर जाओगे, तो फिक्स प्राइज आपको दे नहीं है, आटो में बैठते ही आपको उतना रुपे तो लगे गए लगेगा, जितना आप किलो मेटर चलोगे, उतना आपको और पे करना होगा, ठीक है, तो यह अगर फिक्स प्राइज है, यह एंड यहां पर लिख देता हूं मैं एंड पर एक्स्ट्रा वन किलोमेटर चार्ज वो में माल लेता हूं वाई रूपी है एक किलोमेटर का वाई रूपी लगता है और यह चीज़ में फैंड करनी है ठीक अकॉर्डिंग तो फर्स कंडिशन फर्स्ट कंडिशन में क्या है देखो कि वो कितना जल्द है फॉर डिस्टेंस अफ 10 किलोमेटर तो चार्ज पेड़ इस 105 एक किलोमेटर का वाई रूपी है तो 10 किलोमेटर का कितना होगा 10 वाई और देखो फिक्स चार्ज वो तो फिक्स है X रुपए तो आपको देने ही देने हैं ये तो फिक्स चार्ज हो गया है प्लस कितना किलो मेटर 10 किलो मेटर है 10 किलो मेटर के लिए किया हो जागा 105 कितना रुपए करना है उसको 105 according to first condition for 10 किलो मेटर कितना रुपए करना है 105 ठीक है यह हमारा equation number क्या आगया first अब next according to second condition second condition में कितने किलो मेटर के लिए और 15 किलो मेटर how many rupees she have to pay 155 fixed हमारा चार्ज तो रुपए ही है फिक्स और 15 किलो मेटर के लिए क्या हो जागा 15 भाई कितना रुपए करना है 155 यह मारे एक्विशन नम्र क्या आगया second अब इसको एलमेशन में जाता स्वाल को रिए हमें मारा अंसर मिल जाएगा from second plus के 15 भाई इदर क्या होगा minus के 15 भाई अब second से निकाल है हमने तो मैं कहा रखना पड़ेगा फिस्ट में पुट दर वैली ओफ एक्स इन एक्वेशन फस्ट वी गेट तो फस्ट के है एक्स प्लस टेन वाई इक्वल टो 105 एक्स के प्लस भी वैल्व रख देंगे तो यहां से आजाएगा 155 मैनस के 15 भाई 10 भाई तो मैनस के 5 भाई ठीक यह 105 प्लस के रखे मैनस का होगा और यह मैनस को दो जागे क्या हो जागा प्लस का है तो कितना अगे 50 है अगे मल्टिप्ले में था कि डिवाइड फाइब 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 जिए रो यानि कि उसको एक किलोमेटर चलने के लिए कितना देना पड़ेगा हर एक किलोमेटर एक्स्ट्रा जलने के लिए टेन रुपीज पे करना होगा यह जो भी मैं बोल रहा हूं लास्ट में आपको लिखना होता है ठीक है सुप पर किलोमेटर चार्ज इस टेन रुपी यह लास्ट में लिख देना आप आप यहां पुट कर तो आपको एक्स की वेले मिल जाएगी जो फिक्स चार्ज है कि क्या लिख हो कि फ्रॉम थार्ड वन फिप्टी फाइफ फिटिन वाई की वेलू कितनी है टेन है स्वाल करते हैं 155 150 तो फिक्स चार्ज कितना है 5 रुपी है बतलब आटो में चड़ते ही आपको पांच रुपे देना ही पड़ेंगे उसके बाद जितना आप चल आगे जाओगे पर किलोमेटर के साब से आपको और चार्ज करना है तो फिक्स प्राइस कितना है हमारे पास 5 रुपी ठीक है नाओ पोशिन में 25 किलोमेटर चलने के लिए कितना रुपे देना होगा वो भी निकालने है फॉर 25 किलोमेटर फिक्स प्राइस एक्स रुपे है 25 किलोमेटर एक्स टा चल रहा है तो 25 वाई हो जाएगा एक्स की वैल्यू हमने निका लिए 5, 25 ऑई की वैल्यू हमने निका लिए 10 है की नहीं वाई कि लेने कितना रही रही है 10 निका लिए 10 क्लोमेटर लिए तो फिक्स एमारा अंसर आगे है लेए जबर दस कोशिन था, नेक्स्ट कोशिन प्राजो, कहारे हैं, अब फ्रेक्शन बिकम्स 9 अपन 11, इफ 2 इस एड़ेट तो बोथ दे नुमेरेटर एंद देनमेटर, इफ 3 इस एड़ेट तो बोथ देनमेरेटर एंद देनमेटर, इड बिकम्स 5 अपन 6, फाइंड फ्रेक्शन, सिंपल और बढ़िया कुशन है, इंपोर्टन है, देखो, एटम फ्रेक्शन बाद लेते हैं, फ्रेक्शन इसी है, फ्रेक्शन बिकम्स 5 अगर मेरे को एक्स पता चल जाए, अगर मेरे को य का पता चल जाए, मैं यहां पर रख दूँगा, तो मेरे को मेरे फ्रेक्शन भी मिल जाएगा, ठीक, तो हमरा ultimate goal क्या हो, एक्स और वाइ फाइंड करने का, according, to first condition, first condition में क्या बोलाई, कि जो भी आपके पास फ्रेक्शन है भी, एक्स अपोन भाई है, इसे क्या बोलते है, numerator इसे वाले क्या बोलते है, denominator, so क्या बोल रहे है, if 2 is added to both the numerator and denominator, 2 numerator में add करो, 2 denominator में add करो, तो वो कितना बन जादा, 9 upon 11, cross multiply करो, 11 into x, 11 x, 11 to the 22, 9y, 9 दूनी 18, plus के 9y दराखे, minus के 9y, plus के 22 दराखे, minus के 22, 18 में से 22 माइनस करोगे, तो माइनस के 4, पहले equation, पहले केस से मिरेको पहला equation मिल गया आराम से, अब हम किस में हैंगे second condition में, second condition में क्या बोले है, if 3 is added to both the numerator and denominator, it becomes 5 upon 6, अगर, आपके पाथ जो fraction है, उसमें 3 numerator और denominator दोनों में add किया जाए, तो 5 upon 6 बन जाता है, ठीक है, तो मुल्टिप्लाए के रखेंगे को 6 इंटो एक 6 X, 6 3 जा 18, 5 Y, 5 3 जा 15, प्लस के 5 Y जा रखेंगे माँनस का 5 Y, 18 प्लस के रखेंगे माइनस का, या से क्या जाए 15 माइनस 18, तो क्या जाएगा माइनस के 3, सेकंड इक विशिन आ गई, अब हमें क्या करना है, सॉल करना है, प्रॉम सेकंड, माइनस के वाई उद्र आके क्या जाएगा, प्लस के वाई, यहां तो अलटी माइनस का 3 है, 6 इदर मिल्टिप्लाइ मेद्रा के क्या हो, गर डिवैड में, ठीक है, तो यह मेरे को एक्स की वाई मिल गई, किस से निगा लाए हमना है, सेकंड से, तो मेरे को किस में रखना पड़ेगा, फर्स्ट, तो मेरे को किस में रखना पड़ेगा, यहाँ पर, पुट दा वैल्यू, ओफ एक्स इन, फर्स्ट वे गेट, तो फर्स्ट एक्विशन का युपार लिख लाएते हैं, प्रॉपर, 11 एक्स माइनस के नाइन वाई, इक्वेल टो माइनस के फॉर, एक्स के वैल्यू रखनी हम है, इसके अपर में कुछ नहीं तो वन ले लू, 6 वन जा 6, इसकी मल्टिप्लाई, किसी की मल्टिप्लाई वन से करने पर वही रहता है, 6 नम चोववन, मैनस के 4, 11 संदर मल्टिप्लाई कर दोगे, 55Y, 11 एंटेंटेंटेस, 55 में से चोवन वाई माइनस करोगे तो 1Y, इसके अपर में कुछ नहीं तो 1 ले लिया, इसकी मल्टिप्लाई से करोगे तो वही रहेगा, 6 जोग को 24, माईनस के 33 है के प्लस के 33, और यहां पर ऑटोमेटिकली पहले से ही बाट है माईनस के 24, तो 33 में से 24 को टाव तो अच्छ है, तिन नौ, सो य की वेलू क्या जाएगी 9 ठीक य की वेलू एक्यूशन नंबर थाड में रख दो गए एक्यूशन थाड क्या था 5y माइनस का 3 अपॉन 6 तो य की वेलू है 9 पाच नम पैता अलिस माइनस 3 अपॉन 6 42 अपॉन जाएगी चैसे 72 सो एक्स की वेलू क्या आगई 7 ठीक है सो फ्रेक्शन क्या जाएगा फ्रेक्शन आपने एक्स अपॉन वाई लेट किया था एक्स की वेलू 7 में लिए य की वेलू 9 यह होँआना अंसर 7 अपॉन 9 ठीक बढ़िया को शेंता एजली होगे लास्ट कुशन है बहुत इंपॉन्ट करें 5 यह था एंस दा एज अज़ जैकब विल बी थी ताइम्स दा उफिस सन फाइव यह अगो जैकब एज वाज़ शेवन ताइम्स दा उफिस सन वाट आर दियर प्रेजेंटेज तो क्या बोल रहे हैं अब से 5 साल बाद अगर मेरी अभी एज दस साल है तो तीन साल बाद कितनी होगी तीरा होगी जब भी बात का सिंबल आइगा मतलब एड करना है और अभी मेरी अगर यह दस साल है तो तीन साल पहले कितनी होगी सात साल तो पहले के लिए मैनस करेंगे और बात के लिए प्लस करेंगे सु दिखे इस कोशन को मैं सिंपल तरीका से करवाऊंगा पहले तो लेट कर ले ने लेट प्रेजेंट एज अफ जैकब एक से एर ठीक है एंड प्रेजेंट एज ओफ एस सन वो मैंने कितनी मान लिव आई है और यही आपको फाइंड करना है ठीक है क्या बोले है फाइव एटस एंस दे एज अफ जैकब विल बी थ्री टाइम्स ओफिस सन फाइव एटस फ्रॉम अब से पांट साल बाद जैकब की इस कितने होगी जैक एज ओफ जैकब अभी एक्स है तो पांट साल बाद कितने होगी एक्स प्लस फाइव बात का सिंबल है तो एडिशन करना है ठीक है एंड एज ओफ इस सन अभी वाई है तो पांट साल बाद कितने होगी वाई प्लस फाइव ठीक है फिर आप लिए अकॉर्डिंग टुक्वेस्टिन यह बाप है यह बेटा है यह बाप है यह बेटा है मतलब यह चोटा है यह बड़ा है मैंने बोला था हूं कितना टाइम हो जाता है यह बोल रहे हैं हूँ है थी टाइम सब्सक्राइब बाप तीन गुणा यह बेटा तीन चोटा है तो छोटे वाले में तीन से मट्टिपलाय करना होता है है एक कुल्टे गाने के लिए समझार के थोड़ी तरह पहले भी हुआ अब क्या करेंगे तीन से मट्टिपलाय करोंगे 3y को तो निए 15 1 प्लस के 3वा इदर के क्या होगा? माइनस के 3वाई प्लस के 5 इदर के माइनस के 5 सो एकस माइनस 3वाई कितना जागा 10 ये पहला एक्विशन ठीक अब आजाओ सेकेंड कंदिशन में ये था अकॉर्डिंग टू फिर्स्ट कंदिशन यह लिखेंगे अब अकॉर्डिंग सेकंड कंदिशन ठीक है? सेकंड कंदिशन में क्या बोला है? फाइव येर्स अगो मादा आप से पांसल पहले एज ओफ जैकब अभी एक से तो पांसल पहले क्या होगी? एक मैनस फाइव एज ओफ इस सन अभी वह ये तो पांसल पहले कितने होगी? वाई मैनस फाइव फिर लिखेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेशन कितना टाइम होता है? बापा अपने बेटे से कितना बड़ा होता है? सेवन टाइम्स तो ये बाप है और ये बेटे है तो छोटे वाले में सेवन से मिल्टिप्लाइ कर देंगा और यहां लगा जाए एक पुल सेवन भाई, सात बफनी पैंटिस, मेस की सेवन आ जाए गाया धर की metabol ANYगा की मैनस की सेवन मालस का 7 बाप इन ज्शेंग प्लास के पांच पांच ? मैन स्वै स्वैजिंग मैन स्वैंन स्फित कि सैपालर कहा है थिष्ठीज हो गया अब इं दोने एक विश्मकर क्या करें किस मेज़ें से शब्स्च्टिउशन मेज़ें कि समों से थे करता हूं कि यहां थोड़ा दिर्फने मेरी पास diferentes घरता हूं आप से वे संप्सट्विट कर सकते हैं दोनों से यह जाएगा अथरो माइनस करकीया फलस के सब Но ठीके तो यह x की value आ गई है, अब second से निकाल है तो मैं का रखना पड़ेगा, first में, put them, value of x in, first we get, यह x यहां रख देंगे, minus की 30, plus की 7y, x की value, automatically 3y है, 10, तो 7y में से 3y गया, 4y, minus के 30, minus के 30, यह रखे क्या हो जागा, plus के 30, और automatically 10 है, यहां पर, 40, यह 4 multiply में है, यह रखे क्या हो जागा, divide में, यानि की जो उसका sun है, वो कितना साल के है, 10 साल के है, y कितना है, 10 है, यानि की उसका जो बेटा है, वो 10 साल के है, अब y की value उठाकर equation number 3rd में रख दू, from 3rd, एक बाल लिख लेते हैं, y की value put up करेंगे, 70, 70 में 30 माइनस करोगे, तो 40, तो उसका पिता कितने साल के है, 40 साल के है, so last में के लिख दूगे, so present of his father is 40, and his son is 10 years, ठीक है, तो यह कोशन हमारे इसले बन गया, अगर वीडियो पसंद आजो तो प्लीज लाइक शेल ज़रू करना, ठीक्स वाचिंग, एंड डिस्क्रिप्शन गाइज ज़रू चेक करना, और प्री लिस्ट को ज़रू चेक करना, और मेंबर्शिप प्लान ले लो, बहुत ही चीप है, बहुत ही बैस्ट है, ठीक्स वाचिंग, क्लास 10 और 12 की मैट्स पर अलड़ी कम्प्लीट है हमार चैनल पर हैं,